दर्दी सर्व ने एक मसला छेड़े हैं तो जिस दी काफी स्टेई के चर्चा है तो चर्चा चल रही है धन गुरु गोबिन सिंग जी महराईज दा एक वाग सामने आ रहे हैं तो उसे दी विचार इस वक्त में हैं आप जी दे सामने रखन दी निमानी कोशिश कर रहे हैं इस दा सदका शबत सदसंगियान उजरूर चेते होएगा जागत जोत जपैन सबासर एक बिनामन लैक ना आने पूरन प्रेम प्रतीत सजे बरत गोड मड़ी मटबूल नमाने तीरत दान दयादत संजम एक बिनाने एक पच्छाने हैं पूरन जोत जगे घट में तब खालिस ताहन खालिस जाने प्रतम खालिस खालसा शबत परशिंद आए पारसी दाए इस दे अर्थने सुध पावन पवित्तर मनुखदा कुदरती सभाव है महल तो घिरना हों दिये महला चंगा नहीं लगदा महल नू ढखना पेंगा है फुल्णा नू ढखन दी लोड नहीं गंदगी नू ठखना पेंगा या इजी कहे देए जिसनू ठखना पेंगा उगदा ही है जिसनू ठखन भी लोड नहीं होते फुल्ला वर गज़ मनुखने भी जो कुछ छुपाया होंदा हो ठीक नहीं होंदा जो कुछ चंग्याई हैं उन्हें वोते बंदा हतेली तेले इफिर दा में कीता में कीता में कीता है बड़े बड़े मंदरां देते लिखियां या सिला गुर्दवारें आच मैं इतना दान देता है मैं इतना दान देता है अज किसे गुर्दवारे एक सिला भी नहीं देखी जिते लिखे आवे मैं इतना जूट भी बोले है मैं इतनी बेहिमानी भी कीती है मैं इतना अनर्थ भी कीता है उते बंदा छुपांदे जो इसने चंगा कीता हुँद मनुक दो हथां ते लही फिरदा कि जो कुछ इसने ऐसा कीता है जिस तो समाज देंदर के रना पैदा हो सगरी हो जो ते साव साव पड़दे पांदे हालिस हालसा पावन पवित्कर सुद धन गुरु गोविन सिंग जी माराज हालसे दिविया क्या कर रहे ने कुकर जो कुछ दर्दी साव ने कहें न मैंते इक दिन भी छल सकठा उस हिसाव नेमे कहिं थे पैना कई यान ने मीना कटे उने पाओ झक का यान सालांबदी कटिन मैं थे एक दिन भी नहीं कर सकठा मुक्तसर अर्ष कराऊ जागत जोत जो पैन इस बासर एक बिनामन नैक ना आने हैं पूरन प्रेन प्रतीत सजेबरत गोड मड़ी मठ भूल न माने प्रत्म प्रमाक्मा जागे आवया सत्गुर जागता है देव पीश्वर्दिश सोना नहीं है भगवान देच निंदरा नहीं है पीश्वर्दिश वो सदा जागे आए इतना वड़ाए ब्रेमंड चल रहे है अगर इसनु चलान वाला ही सोग जाए अरबां खरबां सूरज चंद आ रहे है आवास तों भी तिखी गती नाल चल रहे है अगरे नानु चलान वाला ही सोग अधिसारे ही टकरा जानगे पर किदरे भी एक्सिडेंट नहीं होंदा टकराव नहीं होंदा एक सेकेंड ले भी किदरे बस दा ड्रेवर सोग जाए तो गई बस इतना वड़ा ब्रेमंड कोई सूरज सूरज नाल नहीं टकरांदा कोई चंदरमा दे नाल नहीं टकरांदा कोई ग्रे ग्रे दे नाल नहीं टकरा रहे है अरबां खरबां सूरज चंद तारेने कई कोट ससीर सूर निकत्र साइव के निन ओ जागे होया है पर ब्रहमंद दिछ बहुत कुछ सुटता होया है सत गुर्जागता है देव जिस दी इंज गुर्वर्जन देव जी भ्याख्या कर देने धन सूती फिर सद जागन्ता पर मातमा सदा जागया है जीव सदा सुटता होया है जागे वेदा जागे नाल मिला पूंगा है सुत्य वेदा जागे नाल नहीं जागे वेदा सुत्य नाल दो सुत्य है नींद देच ने कुछ भी पता नहीं एक जागे होया है एक सुत्य होया है ताम एक दूसरे दा पता नहीं दोने जागे होए उने चाहिए इश्वर जागे होया है जीवन सुत्ता होया है कि जीवन दे गुर्बाणी ने चार भाग की तेन है प्रथम पत्थर फिर बनस्पती फिर पशू पक्षी फिर मनुख मनुख नो अशर्फल मखलुकात जिड़ा के है उमेज इस बस्ते है बाकिया ननो जागे है पत्थर पूरा सुत्ता है और आप सुनके हैरान होगे गुर्बाणी पत्थर नो जोन मन दिये दानगुरु रामदास्टी महराज दवाग कही जनम सैल गिर करेया पतनी कितने समय तक ऐर मनुख तो पत्थरी रेया पतनि पत्फर कदों मिट्टी बने है, मिट्टी कदों बनस्पती बने बनस्पती चल्दी चल्दी कद पशू पक्षी बने कि पशू पक्षी कितनी लंबी यात्रा तो बाद बने मनुक आप सुनके हैरानों होगे अजोका विग्यान इसनल सहमत होगे सेंसे मत होंगी जा रही है इश्वर जागे होया है इधरती सूरज दा टुकड़ा है सूरज अगदा गोला है इज़ ठंडी होई तो पत्थर पत्थर से इस पत्थर नो हजारां साल लग गए मिट्टी बणंदेच कि मिट्टी नो अनंत काल लगे है बनस्पती बणंदेच पत्थर पूरा सुत्ता होया है पत्थर देच भुख नहीं प्यास नहीं पत्थर मुरुजांदा नहीं खिरदा नहीं पत्थर दी कोई समाजिक जिम्हवारी नहीं पत्थर दी कोई धार्मक जिम्हवारी नहीं पत्थर दी कोई राजने तेक जिम्मेदा रही है। पत्थर दुख सुख तो भी ने आ रहा है। दो शबद बरदाश करना है। संत कैसा होंदा है। कि दुख सुख तो ने आ रहा है, पत्थर दुख सुख तो ने आ रहा है। हर अग सोख तो नेरा है संत किर जेड़ी चीज मनुखदे अनभाव दे चलाओे मनुख उस दी मंग नहीं कर सकता अगर मनुक सुखदी मंग करदा है करां-तरां दे हादसेयां तो बचना चांदा है जिम्मेवारियां दे बोजां तो भी बचना चांदा है इस तरह दी जिन्दगी इसने देखी है देखी है मामें अचेत पणेची देखी होगे और संसकार मवजूद ने कितनी मेर्ज कर देखी है जैसे एक नमा जनमेया बच्चा है उन्नो कुछ भी पता नहीं है पानी दख लेकिन प्यासते है उस देखो प्यास के में बुझेगी इसनो पानी दखोई गया नहीं पानी देखे या भी नहीं है जैसे अजी ते आया जगर देख अजी ते मांदी गोफ देखे इन बुख भी लग दी है और कुछ भी खुराकदा पता नहीं है बुख किमे मिटेगी ये भी नहीं पता लेकिन बुख है इसकों सिर्फ फिर रोना है बुख रुला देँ देए प्यास तड़पा देए प्यास पाणे नाल बुजेगी इसनों कोई पता नहीं ये बुख दूदनाल मिटेगी और जननाल मिटेगी इसनों कोई बहुत नहीं लेकिन बुख रोन पे मजबूर कर दी क्योंकि मनुखी बच्चे दा कुछ अंग जाग गया है पत्थर देच बुख नहीं प्यास नहीं पत्थर देच सुख नहीं दुख नहीं पत्थर देच हासा नहीं रोना नहीं पत्थर मुरजांदा नहीं कुमलांदा नहीं और खेडा भी नहीं पत्थर भी नेरा है दुख सुख तो नेरी अवस्ता मनुख ने जरूर देखी ए इस सक्रिच न पहे नऄं के सुख ते सडोड़ी मंगए सुख अपनी तरह दे भौज है दुख अपनी तरह दे भौज है कोई सुखा दे भौज थले दब्बे हो एने कोई दुखांदे बोज खले दब दे रहे हैं एगल वक्री है कि बोतेयाने दुखांदे बोज देखे ने लेकिन बोतेयाने सुखांदे भी बोज देखे ने देखे है कि दुख भी मनुख नो अपनी ठांतों हिला देंदा है सुख भी अपनी ठांतों हिला देंगा बलके सुख ज्यादा हिला देंगा इतने दुखी मनुख नास दिकने ही जितने सुखी मनुख नास दिकने ही सुख भी मनुख नो अपनी ठांतों हिला देंगा दुख भी मनुख नो अपनी ठांतों हिला देंगा पत्थर दुखी नहीं होंदा सुखी नहीं होंदा पत्थर दी कोई समाजिक जिन्मेवारी पत्थर दी आवाज भी नहीं अलफाज भी नहीं लेकिन सहजे सहजे ए जीवन गती मान दे है पत्थर पूरा सुता हुए प्रमातमा पूरन जागे हुए पत्थर पूरा सुता है यातरा जीवन दी पत्थरां को अरंबोई इस सवस्ते पत्थरां दी ममता दी आजिवी मौजूद किसे न किसे रूप बड़ी परबल रूप दिछ मौजूद मनुक पत्थर दी मूर्ती बनाना चैन्द है अपनी मौर्ती भी पत्थर दी बनाना चैन्द है पर कौन दसे पत्थर दी मौर्ती तो पतनी कितने समय तक तो रहे है रहे हैं यह पत्थर कजने खिच ओंदी ये माजी दी खिच ओंदी ये भविस्ती इपी छोकड भी खिच दाए पत्थर भी खिच दाए मनुखरिया पत्थर सहजे सहजे लंबी यातरा तो बाद पत्थर बनया बनस्पती बनस्पती देच च्यास पैदा हो गई बनस्पती कुमलांदी ये खिड़ दी बनस्पती मौसम तो भी प्रभावत हों दिये, गर्मी तो प्रभावत हों दिये, सर्दी तो प्रभावत हों दिये बनस्पती थोड़ा जियां दुख सुख भी महसूस पर दिये थोड़ा जियां जाग गई थोड़ी जियां जागरती पैदा हो गई लेकिन बनस्पती दी भी कोई समाजक जिन्दगी धारमक जिन्दगी राजने तक जिन्दगी नहीं ठोड़ी जियां बनस्पती जाग गई है दुख सुक मैसूस कर दी है कुमलांदी है किड़ दी है मुसम दा असर भी कबूल कर दिये और इस दे अंदर प्यास पैदा हो गई पाने चाहिद है चाहिद है ना मिले तु तड़ दिये कुमलां दिये मुरुजा जान दिये खत्म बजान दिये जल बिन साख कुमलावति ही उपजे नाही दाम बनस्पती लंबी यातरा तभाब पशु पक्षी बनें पशु पक्षी स्जिते प्यास है बुक भी पैदा होगिए मेरे पानी नाल गल नहीं बनेंगे बोजन भी चाहिएbn बनस्पती चिरफ प्यास है पथर दीच प्यास भी नहीं बुक भीनें बनस्पती देच प्यास है, पशू देच प्यास भी है, बुख भी है अथर दुख सुख में सूस नहीं कर दा, बनस्पती कर दीए पशू पक्षी कर देने पशू पक्षी ज्यादा दुख सुख में सूस कर देने, ज्यादा जाग गएने जिते बनस्पती दो फिस सदी जागी उठे पशू पक्षी पंचे फिस सदी जाग गए लगे चलिये ए मनुख इस दियंदर आस्ते है बुखवी है सुख दुखवी ने सरदी गर्में तो भी ये प्रबावत होंगा है लेकिन मन बन गया विक्सत हो गया विचार शक्ती चल पई ये सोचन लगते है तो इस दे को लिक नवे दुखने जनम ले है जो पशुमा को लिए बनस्पती को लिए पत्थर कोलते है ही ने इस स्वस्ती रूहे जमीन पे को दावे ना लाखी जा सकती है ना पशु इतने दुखी ना बनस्पती ही जितना मनुक दुखी है बनस्पती नो पाणे मिल जान दै पशू पक्षियां नो मिल दा है क्या मनुख नो नहीं मिल दा मिल दा है स्रीरिक लोडां दी पूर्ती पशू पक्षियां भी हों दी है बनस्पती दी भी हों दी है और मनुखां दी भी हों दी है बलकि साहिब के इत्वे तक केंदे ने सब किछ बहुतो बहुत उपाया रहन नो जितनी धर्ती चाहिए प्रभू ने कई गुना ज्यादा बनाई है हजारां मेल तक जगा खाली पर ये कैनेडा आदेश, आस्ट्रेली आदेश कोई रहना ही ने दो-दो हजार मेल तक कोई कस्बाई नहीं, कोई शेहर ही नहीं रहन नो जितनी जमेन चाहिए बहुत ज्यादा है के पीन नो जितना पाने चाहिए जीवान नो बहुत ज्यादा है खान नो जितनी खुराक चाहिए जीवान आलो बहुत ज्यादा है गुरबाने ये कहें दिए जीव बात दे चामदाय भोजन पहले आओंदाय उदारिजिक पहले आओंदाय पहले देते रिजिक संभाहा पाचे देते जंत उपाहा जीव बात दे चामदाय उदारिजिक पहले इस वास्ति साहिव के दिन कम से कम रिजिक दी चंता ते ना करस त पांकर चंत चंता है करते पिरानी सुफी संद शेक सादी सहब तो किमन गमें रोजी मखर और कोई गम करना ही ते कर ले आई गम ना करीए रिज़ गमें रोजी मखर मजन औराके दफ्टर राके पेशे अस्ति फल एजद कल कुनद पस्ताने माधर बच्चे दा जनम बाद देचाए मान दे अस्थना देचे दो तो पहले है रिजक पहले है जनम बाद देचाए जीव बाद देचाए शेक साथी के नित्थों क्यों नहीं तो प्रेर ना लेंदा रिजक पहले है जीव बाद देचाए पेशे अस्तिफल एजद कलकुनद पस्ताने मादर रा दूत्ते पहले बच्चे दा जनम बाद देचे जगद देच जीव बाद देच आम देने रिजग पहले तो मेहर्स करन շरीर के लोड़ां भी पूरती प्रकिरती कर देदिए पर मनों के सिरफ शरीर नहीं ही मन है टान्य लोड़ां भी पूरती हो जान दीए मन भी खाइशा भी पूरती नहीं हो दी तो मनुख मानसिक तलते दुखी है दुखी है और ए दुख मनुख दा पशू पक्षिया नलों बदे होया है बनस्पती नलों बदे होया है क्योंकि ज्यादा जाग गया है कि होन में अर्ज करा जो एक संत है अभयासी है बेरागी है धार्मक है ओ आम बंदेया नलों ज्यादा पीड़ा दे चो लंग दा तो उस पीड़ा दा जिकर गुरू ते एक बादर सहिब ने कीता है बाबेफरीद ने कीता है क्योंकि ज्यादा जाग गयने जिड़ा जितना ज् चेत होवेगा उतने बेचैन दुखी ब्याकुल होवेगा पत्थर ब्याकुल नहीं होड़े अचेत है बनस्वती परिशान नहीं होड़ी अचेत है कोई चिन्ता वं भेकर ब्याकुलता बिरहे दिपीड़ा पशु पक्षियंच नहीं ने अचेत है थोड़े जागे मनुख ज्यादा जागे है मनुखांदे चावी जागरती दी अपनी अपनी मिकदार है मनुखांज कोई अठवी सदी जागे है कोई दसपी सदी कोई यारां बारां कि चिंतक ऐसा के दिने जो दौर्षनिक ने फिलोस्पर ने सैंटिस्ट ने बड़े बड़े कलाकार में बाउदक तल्थे जेन वाले ने वो भी चौदा फिसदी तो ज्यादा जागे वे नहीं ने बाकी भाग सुता है और जो चौदा फिसदी जागे है वो बाकी नाली ज्यादा दुखिये मान से बतलते जितना जागरा है उतनी अंदर एक पिड़ा पैदा उन्दी है जितना ज्यादा जागरा है उतना संसार ए जगद खिलोना परती तोंदर यह भी मैर्ज कर दें जैसे गालब केंगे बाजी चाहे इतफाल है दुनिया मेरे आगे होता है शब और रोज तमाशा मेरे आगे पिस सारा जगद बच्चेयां दा खेले कुछ भी नहीं मनुख जिना जिना चीजां लई रोंदा है तड़पदा है गालब केंदा है बच्चेयां दा खेले कुछ भी नहीं सेना बनदा है मैं फिर अर्ज करां जितना स्याना होएगा उतने ही दुखी होएगा बेचैन ब्याकुलता दुख स्यान करी पैचान है पत्थर नहीं दुखी होंदे पत्थर नहीं ब्याकुल होंदे पत्थर नहीं बेचैन होंदे क्योंकि सुथता है बिलकुल सुथता है एक ब्याकुलता बेचेनी एक सावगाद दी तरफ हो प्रमात्मावलों में ली है ताके मनुक इस जीवन ते संतोष्ट ना हो जाए पत्थर ते संतोष्ट है ठीक है पत्थर ठीक है धरसल क्योंकि सोच शक्ती अरंब नहीं होई तो दुख सुख तो ने आ रहा है जो दुख में सुसकन लगते है सुख में सुसकन लगते है उते सुचेत हो गया है ठोड़ा जा गया है कि हुण में अर्जकना जितना जा गया है उतना पवित्तर है बाकी भाग अपवित्तर है जितना जा गया है उतना खालिस है बाकी खालिस नहीं है अचेत मेला है सुचेत ही पावन है परित्थर है धन गुरु गोविन सिंग जी महाराजी कहें दिने तुम अपने आपनों जगा ताके पूरा जाग जाएं जिमें प्रमात्मा जागे वह थे तुम जागे वह थे जागे ऑड़ा जागे ङनल संबन्त जुड़दा है सुते अधा जागे नल तो महाराजी फिर के में जगाईए अपने नू के में जगाईए तो धन गुरु गोविन सिंग जी महाराजी के में जागत जोट जाप अने सब आशर एक बिना मन रख नान आन वहेगरू दा जब वहेगरूनों सुनान वास्ते नहीं, अपने आपनों जगान वास्ते, इते जगान वास्ते